दोस्तों आशा करते हैं कि आप लोग मेरा पहले चार वीडियो को अच्छे से पढ़ ले होंगे पर उसी के करम में हम आगे बढ़ते हैं कुछ आप लोग को फर्मूला का अध्यन बताएंगे फर्मूला रटना नहीं समझना है इस बात को ध्यान देना है और कुछ टॉपिक क आप लगा इसरा करते है इसको अध्यन किजिएगा तो फिर जो फर्मूला हम बताएंगे उसमें आपको समझने में एक दम आसानी होगे चलिए देखते हैं, वो क्या फर्मुला है, कुछ चिन परिपाटी की मदद से हम आप लोग को बताना चाहते हैं, कैसी ये फर्मुला बनेगा, और कहां पर क्या पोजिटिव होगा, चलिए सबसे पहले हम एक लकीर खीटते हैं चिन परिपार्टिज इसको बोलते हैं इसी के माध्यम से हमको समझना परेगा इसको हम लोग फास्ट पार्ट बोलते हैं इसमें आपका 90 डिगरी माइनस थिटा या 360 पलस थिटा के लूप में इसको हम लिख सकते हैं यह दोनों ही रूप में चलेगा अग यहां पर क्या है जब थिटा का भेलू 0 डिगरी थिटा का भेलू जो है 0 डिगरी से 90 डिगरी तक हो सकता है इस पार्ट में क्या होगा आपको अल पोजिटिव होंगे साइन से एक कॉसिप अल पोजिटिव होंगे अब आते हैं सिकेंड पार्ट में सिकेंड पार्ट आपका 90 डिगरी प्लस थिटा 180 डिगरी माइनस थिटा के लूप में हो सकता है यहाँ पे हमको साइन और कॉसिप पोजिटिव होगा साइन कॉसिप पोजिटिव होगा सेज निगेटिव हो जाएगा यह अच्छे से समझ लेजिएगा तो आपको जो फर्मूला हम बताएंगे अगले पार्ट में वो समझने में आपको एकदम आसा आनी रहेगा अब आगले आता है थर्ड पार्ट यहाँ भी थिटा के लिएवा आपको वह जीरो से 90 डिगरी तक रहेगा थर्ड पार्ट इसमें भी आपको 10 यहाँ डिगरी पहले चर्चा कर लेते हैं डिगरी आपको यह 180 पलस थिटा या 270 डिगरी माइनस थिटा के रूप में हो सकता है और जहाँ थिटा का भेलूप जीरो डिगरी से 90 डिगरी तक होगा यहाँ आपको 10 और कॉट पोजिटिव होगा 10 और कॉट पोजिटिव होगा 6 निगेटिव रहाँ यहाँ यह तो आपको तीसरा पार्ट हो गया चौथा पार्ट जो आता है फोर्थ पार्ट इसमें आपको भेलू जूर लिखा जाएगा 270 डिगरी पलस थिटा या 360 डिगरी माइनस थिटा के रूप में इसको हम लिखेंगे यहाँ पे हमको कॉश और सेक कॉश और सेक पोजिटिव होगा सेस निगेटिव रह जाएगा यह हमको चीने परिपार्टी से कुश सीखने को मिला किस पार्ट में कौण पोजिटिव होगा और कौण निगेटिव होगा अब हम देखते हैं जो आगे क्या बदलाव होता है और इस पर आधारित कुछ और बदलाव आप लोग को होँ बताने का कोशिश करते हैं ताकि आपको समझ में आये अगर थीटा का भेलो जीरो डिगरी से नब्बे डिगरी की और अगरसर होता है तो किस में कहां बदलाव होता है उसको आप गौर किजिएगा समझ में आजाएगा जैसे ही ठीटा का भीलू 0 डिग्री से 90 डिग्री के और बढ़ेगा तो साइन ठीटा का भीलू जो है इंक्रीज करेगा फिर कॉस ठीटा में अगर आते हैं ठीटा का भीलू अगर 0 डिग्री से 90 डिग्री के तरफ बढ़ेगा तो कॉस ठीटा का भीलू डिक्रीज करेगा तो टैन ठीटा अगर ठीटा का भीलू 0 डिग्री से 90 डिग्री के और बढ़ेगा तो इसका टैन ठीटा का भीलू इंक्रीज करेगा जैसा कि हम यह उपर का तीन देख लिया इसी को पलट देंगे तो आगे का तीन हम को प्राप्त हो जाता है साइन को उल्टा कौसेक हो जाएगा कौसेक थिटा यहां इंक्रीज कर रहा है तो यहां पी यह डिक्रीज करेगा सिर्फ तीन याद रखना है बागे तीन तो आटोमेटिक हो जाता है यह decrease कर रहा है तो यहाँ पे थेटा का बेलू बरने पे increase करेगा यह increase कर रहा है तो यहाँ थेटा का बेलू यहाँ पे थेटा का बेलू बरने पे decrease करेगा यह तो increase और decrease की बात हो गई अब कुछ और महत्त पूर्ण बात है इसे रिलेटेड जो आप लोग को बता रहे हैं अगर थीटा 90 डिग्री पलस माइनस थीटा के रूप में हो या 270 डिग्री पलस माइनस थीटा के रूप में हो रूप में हो तो नेमल परकार बदलाव होंगे वो बदलाव क्या है देखे साइन थीटा साइन कॉस में बदल जाएगा कॉस साइन में बदलेगा टैन कॉट में बदलेगा सिक कॉसिक में बदलेगा कॉसिक सेक में बदलेगा कॉट टैन में बदलेगा इस प्रकार ये बदलाव होगा इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं अगर शुतर बतलाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगले वीडियो में हम आपको अब इसी पर आधारिती नाइंटी प्लस माइनस थीटा टू सेवेंटी प्लस माइनस थीटा इस साथ में पूरे चारो पार्ट से संब्दित फर्मूला आप लोग को बताएंगे आप लोग कंटिन्यू बने रहें अच्छे से वीडियो देखिए और इसके नोट करते चलिए ताकि आप लोग को समझ में आए अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तिसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में